ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं तुला राशी वालू हो जाओते यार क्योंकि अब आपको भगवान शनीदेव के असिरवास से 7 जनवरी से 20 जनवरी तक बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं जादोस्तो आपको बता दें भगवान शनीदेव के असिरवास से आपके लिए 7 जनवरी से 20 जनवरी तक का समय बहुत अच्छा समय साबित होने वाला हैं जादोस्तो इस समय में धनलाब के साथ नोकरी भी प्राप्ती के योग हैं साथ जनवरी से 20 जनवरी तक आपको पांच अच्छी खबर मिलने वाली हैं भगवान शनीदेव के असिरवास से आपके लिए यह समय बहुती अच्छा समय साबित होगा ग्रहनक सत्रों की इस्तिती आपके लिए इस समय में बहुती लाबकारी शाबित होने वाली हैं आपक इन दिनों किसमत चमकेने वाली हैं जादोस्तो भगवान शनीदेव के असिरवास से आपको 7 जनवरी से 20 जनवरी तक अनेक उपरकार की बड़ी-बड़ी खुसकबरियां बड़े-बड़े लाब धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिस है वीडियो आपके लिए बहुती महत पपूरे रहने वाली हैं जादोस्तों आज की इस वीडियो में आपकी 7 जनवरी से 20 जनवरी तक के संपूर्ण और 61 रासी फलके बारे में बताने वाली हैं दोस्तों वीडियो का कि शुरू करें सबसे पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनिदेव के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक यह करें कमेंट्स बूक्स में जै शनिदेव अवश्े लिकें जिस से भगवान शनिदेव का असिरवाद आपको सीर्वाद्वर प्राब्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहे गा भगवान के असिरवास से आपके लिए 7 जनवरी से 20 जनवरी तक का यह बहत्पपुने समय दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते पूरी करने में आपको आनंद आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तो साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफशर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अटका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है कुछ विरोधी हावी होंगे परन्तु आपका आहित नहीं कर पाएंगे दोस्तो यह समय विद्धार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्शकता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपून सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित होगी दोस्तो साथिसाथ यह समय बच्चों की पढ़ाई में करियर से सम्मंदित समस्याओं का समाधान मिलने से सुकून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुसनुमा वातावरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय पाने के लिए भी परत्न सील रहेंगे दोस्तों साति सात पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अटके हुए थे वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होने की संभवना है किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसे सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता महत्पपून लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तो साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोचना वे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध योगदान रहेगा दोस्तो यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती ह अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तो साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतन रखने की आवशक्ता है भूमी वे वाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सला आवश्य लेनी चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा साथ साथ दोस्तों यह समय वे ध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने क आवशक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें करोद वे उत्तेजना पर आपको जरूर नियंतन रखने की आवशक्ता है अन्यता किसी के साथ आपके संबंदी भी खराब हो सकते हैं दोस्तों साथ इसाथ अपनी भावुकता और उदार्ता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्ट करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोसल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथ इसाथ बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरन शुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्तों साथ इसाथ यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती हैं इसलिए कुछ समय पर पती पतनी के मध्यें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर वे अध्यन के साथ समझोता आप ना करें परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा किसी बच्चे की किलकारी संबंदित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरन रहेगा और परिवार प्रसंग पूर्ण रहेगा दोस्तो बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें तो यह समय वेपार वे कामकाज में कुछ थोसवे महतपपूर्ण आप निरने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी में किसी प्रकार की गलती होने से अधिक कारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तो साति सात कारोबार में कड़ी महनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नोकरी में हलकी फुलकी परिसानी आएंगी परन्तु आप अपनी बुद्धी मता वे विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण ढंग से निकाल लेंगे साति सात कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवश्यक्ता है किसी बड़े अधिकारी या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेसा लोगों की दिनचरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तो साथ साथ यह समय व्यपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आगया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके उपर समय दबाब भी रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय कामकाज को पूरी गंभीरता और संजिदगी से आप अंजाम दें अन्यथा आपका ओर्डर भी कैंसिल हो सकता है और पैसे भी फस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती हैं इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तो साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी चुपडी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे नोकरी में छोटी मोटी समस्याइं आ सकती हैं परंतु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा दोस्तो नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हड्डियों में दर्द जैसी समस्याइं रह सकती हैं वर्तमान महौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है स्वास्था आपका ठीक रहेगा परंतु खान पान तथा दि दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वजह से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो सकता है दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखन झाल